प्रकूणares तेख्ते हुए अपने घर के त्हों से पाइन ट्रेसर। Is समय को हल करना जारूर है। आपकूरतिती लिओंसर श्वलाक्नास धूरे這個 बाजुमें Welford हर किसी के हमाम से भाई के आता है वो सारा वहाँ से उस साट से भाई के आता है और यहाँ पे कोई होता है डेने सिस्टम वो यहाँ पे कोई हाई नहीं हलो फ्रेंड्स मैं हूँ बैद और आप देख रहे हैं भियो इनी टाइमस न्यूज इस वक्त हम मौझूद हैं खाड़ी पार के वाड नंबर एक में जैसे कि आप सभी जानते हैं कि खाड़ी पार में खौनी गराम पंजायत का अलेक्शन चल रहा है तो यहाँ पर साती साथ स कर दार सहीता लग जाएगा तो आप सभी जानते हैं कि उम्मीद्वार बहुत सारे होते हैं लेकिन उमीद्वार वही होता है जो पपलिक की उम्मीदों पर खारा बाड़ी पार के जो सोचल व्रकर राए अकील जावा वह हमारे साथ मौझ नव्जुद है चलिए उनसे भी बात करेंगे कि वह क्या सोचते हैं आने वाले इस ऐलक्शन को लेकर और वह क्या सोचते हैं इन उम्मिद्वारों के बारे हमेशा खड़े वाले और पुरी खाड़ी पार के लिए लड़ेंगे और लड़ते रहेंगे इंशाला आप लोग का साथ रहेंगा तो हम लड़ते रहेंगे और पानी के लिए कोशिच करते रहेंगे और लाएंगे पानी निशाला आपकी निशानी क्या है हमारी निशानी है और भाय की निशानी है चस्मा लेडीज ही सिर्फ पानी इस इस इलाके का मसला है या पानी नहीं के लड़ ऑपर पानी के पानी का मसला रहता ही है पानी के इलावा और किन किन चीजों पर आप काम करने वाले साफ सभाई का भी मुद्दा है फिर पीछे टॉलेट का मुद्दा है और भी बहुत सारे मुद्दे हैं उस पर हम लोग मिलके काम करनी कुशिश कर दे तो दोस्तों हमारे साथ आप मौझूद हैं शोचल वरकर अकिल जावा भाई तो अब उनसे बात करेंगे कि वो क्या सोचते हैं इस इलेक्शन को लेकर जी अकिल भाई देखिए आप यहां पर आए सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करूंगा कि आपके चैनल के मध्यम से खाड़ी पार का बहुत बड़ा मसला जो है पानी के मसला यहां पर पिछले 30 से 35 साल से लोग परिशान है जबके किसी भी मसले को हल करने के लिए साल 2 साल लग सकता है पास साल भी लग सकता है लेकिन 20-25 साल नामुम्खिन सा लगता है मतलब यह मैं किसी खामी नहीं बता रहा हूं लेकिन कमिया जरूर है उन कमियों को दूर करने के लिए उन कमियों को दूर करने के लिए जितने कैंडिडेट खड़े हैं यह खुच से खड़े हुए और यह जो सफिया दस्तगीर मुमि तो हमेशा सुनने में आता है जो वी उम्मीद्वार होते हैं चाहे यहाँ का हो चाहे पर प्रफजिशन को कहीं कभी एलेक्शन हो तो सब के वादे दिखते हैं कि हम यह करेंगे यह करेंगे यह करेंगे करता कोई नहीं है यह वादा इराद हुआ, हमने अगर इन दो candidate को मिलकर ख़ड़ा किया है तो उसकी वज़े एक वगत था ये पूरा मॉलणा गवा इस बात का, पुरा खाडी पयवा है एक हो ताए वादा इृदा हिरादा, और एक होता है करके दिखाना, जिस रास्ते पर आप खड़े हो, जाते थे और ना सिर्फ यह रसुलाबाद का सेमेंट कॉंक्रेट अब्दुल्लाश्ट करखाने का रस्ता उसके इलावा एहमद नगर का रस्ता उस पैम यहां को जो मुकामी मिंबरान थे उनका भी सपोर्ट था लिक और वह लोगोंने ताहून किया था उनके ताहून से इतन आपको बताना चाहता हूं महीने का छेसा हुआ रूप्या शालाना 36 और उसके उपर जुलुम हो रहा है हमारे उपर के हमको नलपटी भरना पड़ रहे है यह 40 है पानी लेकर खरीट के पी रहे हैं जो हमारा हमारा होट लेना चाहते हैं तो यह सारे मुद्द्ध हैं हम चाह सब्सक्राइब करना चाहते हैं क्या इतनी रखम देंगे हम सोट लेंगे क्या और सवाल पैसे का नहीं है सवाल यहां पर की बच्चियां जो है इसकूल से जब आती है तो उनका पहला काम रहता है गाव में पानी लाना यहां के बुड़े बुड़ी औरते बोरिंग चला र जिए को मैं किसी की खामी नहीं की नहुंगा लेकिन कमी है ना कमी है इसलिए प्रॉब्लम हो रहा है मतलब आप आप जिम्मेधार को कशट करने के लिए जादसेशल के साल नमुम्फिन सी बात लगती है और कितना मतलब शहर से कितना करीब एक हो निगाओ चिंभी बाड़े जोड़ कर मैं हाज जोड़ कर खाड़ी पार के सभी नौजावानों से दर्खवास करूँगा आप रात में धावा खाते हो सुबा निकल जाता है आपके इससे में कुछ नहीं आता कुछ भी नहीं आता कुछ वक्त की लज़त है बस हमारे घर की जो औरते तकलीब उठा रही ह यह जारी है तेंकर से पानिला के बीडिक में चड़ाना पॉर्ण रहा है इस मसले को हल करना जरूर है और इसलिए यह हमारे बिलाल भाई है इननोंने हैद कर लिया हमारे है इन्होंने अहयत कर लिया है अश्पाक भाई और हैं इनका पूरा नहीं बागादा लिखा हुए कि के पूरे को नंबर 1 की लोगों से लौगों आप अपना मुस्तक्बिल देखो, अपने बच्चीयों का मुस्तक्बिल देखो, अपने अउर्तों का मुस्तक्बिल देखो, अपने खुद का मुस्तक्बिल देखो, ये पांस साल जो इना बहुत अहिमियत का हमिल है, बहुत अहिमियत का हमिल है, पानी के लिए, आप पंखे सबसे पहले आपका पांच साल सुधार देगी यह वादा मैं आपसे करता हूँ इन दोनों के इन दोनों के तरफ सी यह मेरा वादा रहा कि जो जट करना पड़ेगा यहां से मंतरा ले तक कंट्रा का कलक्टर तक लेकिन हमारे जो नौजवान है इनको रोजगार पंचाज समिती में जीला परिशत में करक्टर अफिस में दुनिया भर की वेकैंसी निकलती है पता ही नहीं है क्या हो रहे मतलब यह हो क्या रहे हमारे हमारे बच्चे को अंदर शहूर नहीं है पड़े लिखे नहीं ऐसा तो ह सब्सक्राइब करेंगे लेकिन इसकी जीत के साथ में हमारी अगली जीत जो हम उसके उसके उपर सब्सक्राइब हमारी पहली है और मैं चाहूंगा आपके चैनल के माध्यम से के खाड़ी पार के नौजवान जागरूत हो जाए अपने घर वालों का मुस्तक्बिल देखे अ मैं रहता हूं आज 55 साल ओगए मेरे को खुणी गराम पंचात में रहते हुआ खुणी घराम पंचात में पच्पन साल हो गये यह पावर भी नहीं थी पानी भी नहीं था जब से महीं आ रहता हूं गिंती से सवसे 7800 मकान थे आज इतना बढ़ा एक सीटी के मापात ये अब रहते हैं अपले मतलब यह सारे काम करते है लेकिन पानी कि आएंफ सबसे बडें तकलिप तो पानी की है, मैं यहनी अजे बंद साथ मादव कि यह जब 7 समस्ट देख रहा हूं, कुछ उनके तरीके से जो सियासिती चाड़ हम तो नए है हमको कोई सियासत के बारे में कोई मालूमाद नहीं है लेकिन उनको सब मालूमाद हो अपना दाव पेच खेल के फिर से वो जिद जाते हैं लेकिन इस बार इस बार पूरे महले ने एक होकर ये तई किया है कि नव जवान बच्चों को नए चेहरे को लाना है उसमें नए चेहरे हमारे जुबेर भाई है और दस्तगीर भाई है पबलिक को ध्यान से सोच के समझ के अपना कीमती ओड जुबेर भाई और दस्तगीर काम में इंशाल्ला मोले के खड़े रहेंगे ऐसा मेरा बूलना है तो यह कहना है भाई कोई भी अपना मिंबर हो या सर्पान जो खाली हो आश्वासन देगे जाते हैं तुम हमें ओडो हम तुमारा काम करेंगे लेकिन हमारा उट यहां से लेगे चले यहांते काम कुछ होता है बाद यह जनता यहीं चाहती है गया हमने दो हमिद्वार को खड़ा किया है युवेर भाई हो दस्तगीर भाई आप अपना खिम्ती होट डेके कामियाब करें इंशाल्ला हम काम में लगे रहेगी पानी का तो हर कोई कह रहा है लेकिन एक जो समस्या हो रहे के नालियों की ज लोग नमाज जाते चोटे बच्चे स्कूल जाते नापाकी होती है उस पानी आंग तो लगता है वो चपले घर में जाती है वो भी एक बहुत बड़ी मतलब समस्या है घंटा गाड़ी नहीं आती है अब यह उम्मीद कर रहे है कि इस बार यह जब उम्मीद्वार चुन कर आएंगे तो इन सारी चीजों का हल निकाला जाए इनसे उम्मीद इसलिए है क्योंकि इने हमने चुनाएं जीतने के पहले हमने हमारे एरिये से चुनाएं और इनसे बेशक उम्मीद आशा है कि यह ज़रूर चुन गया आएंगे तो बेशक इंशालला काम होएगा तो वाड नंबर एक के जो उम्मीद वार है उनसे भी बात की जो सोशल वरकर है उनसे भी बात की और जो यहां के महले वाले एरिये वाले जो वाड के लोग है उनसे भी बात की तो मालूम यह हुआ है कि यहां पर शहरों की तरह यहां पर भी वही सारी प्रॉब्लम है कि कर रहे हैं वो अपने वादे पर पूरा उतरते हैं या यह भी विल्कुल ऐसे ही रहेंगे कि वोट लेने के बाद गायब हो जाएंगे अब यह तो आने वाला वक्त ही बताएगा पांस नमंबर को एलेक्शन है देखते हैं कि क्या होता है